खड़ी हैं वो साधारण शख्सियत नहीं है। ऐसा इसीलिए बोल रहे हैं क्योंकि पूरे देश भर में महिलाओं के साथ किसी भी तरह का अत्याचार हो, जुर्म हो और विशेष करके रेप की जो घटना होती है उसमें प्रमुखता से ये मुखर रहती है। इनका नाम Yogita Bhayana है और ये सीईओ फाउंडर कह सकते हैं कि परी फाउंडेशन की है। और अलग से इनके लिए कह सकते हैं कि ये अपने संगठन से अलग होकर के देश में कहीं भी रेप की घटना होती है तो ये अपने स्तर से रेप के खिलाफ काफ़ी मुखर रहती है, इसीलिए इनको रेप एक्टिविस्ट भी कह सकते हैं। Yogita Bhayana जी हैं, ये अभी समस्तीपुर जिला के आ, रोसड़ा अनुमंडल के बटहा सुंदरी देवी स्कूल में आई हुई थी और यहाँ पर भारी संख्या में लड़कियों को कार्यशाला लगाकर, वर्कशॉप लगा करके ऐसे घटनाओं के प्रति जागरूक किए जो महिलाओं के साथ आमतौर पर समाज में होता है। अब मैम दिल्ली से काम करती हैं, ऐसे समझिए कि जैसे कोई घटना होती है रेप की तो हम यहाँ ज़मीन पर से, ग्राउंड पर से आवाज़ उठाते हैं, वो धीरे धीरे ऊपर की ओर उठता है। और मैम का वो शख्सियत है, वो पर्सनालिटी है कि अगर एक ट्वीट डाल दे अपने ट्विटर हैंडल से उस घटना का, तो निश्चित रूप से नेशनल मीडिया उसको लपक लेता है और राष्ट्रीय स्तर पे लोग उसको संज्ञान में ले लेते हैं। पिछले कुछ दिनों में रोसा, खास करके रोसड़ा की बात करें तो कम से कम चार घटना में मैम का मदद मिला था, जिसमें प्रमुखता से बात करेंगे जो राजा सिंह उप प्रमुख वाली जो घटना थी उसमें मैम का बहुत बड़ा सहयोग था, जिस वजह से आज मुकाम तक पहुंचा और आरोपी जेल में गया। सबसे पहले मैम स्वागत है आपका रोसड़ा की धरती।
बहुत बहुत शुक्रिया और मैं लगातार आपके संपर्क में रही हूँ। मुझे मालूम है जब भी आप मुझे कोई वीडियो भेजते हैं रेप का, और वो हमने पिछली बार भी जब बात की थी, मुझे बहुत खुशी है कि मैं यहाँ आई, क्योंकि यहाँ जो ग्रास रूट पे हम जो ज़मीनी स्तर पर काम होना है, क्योंकि न जाने कितने विक्टिम्स को हम पिछले इतने वर्षों में हमने किया, तो हमने सोचा कि उसका कोई अंत नहीं है और मैं सिर्फ अकेले तो इस लड़ाई को लड़ नहीं सकती, इसलिए लोगों को जोड़ना और जनशक्ति की बात आई तो बिहार की धरती से शुरुआत हुई। बिहार से कनेक्शन कोविड के दौरान जब मैंने बसेस भेजी थी दिल्ली से बिहार, तो बहुत सारे लोग जुड़ गए थे और उसी उसी कड़ी में आगे जुड़ते जुड़ते ये मुद्दा जो हमारा है, जो बहुत इम्पोर्टेंट है कि कैसे महिलाओं के प्रति जो हिंसा हो रही है रुके, उस कड़ी में लगातार सेम मानसिकता वाले लोग, अच्छे लोग, नोबल लोग जुड़ते जा रहे हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं ये सब मुद्दे से जुड़े हैं और सब भाई इसी चीज़ को रखते आ रहे हैं। मैं पहले कहीं नहीं जानती थी किसी को, बट जैसे जैसे कड़ी जुड़ती जा रही है सब इसी मुद्दे पे प्रखर हैं। पर समस्तीपुर पर्टिकुलरली आने का मकसद ये था क्योंकि यहाँ से बहुत केसेस आ रहे हैं, तो लगा कि यहाँ भी आना ज़रूरी है। हालांकि मैं हर डिस्ट्रिक्ट में जा रही हूँ, बट समस्तीपुर में आकर मुझे लगा, और आज मैंने कुछ बच्चियों से भी बातचीत की विभूतिपुर है ना? और जब यहाँ आए तो यहाँ पे भी इंटरेक्शन की तो हम चाहते नहीं कि हम अपनी बस बात रखें हम सुनते भी हैं बच्चों से। तो उन उससे उनका वो मुद्दे से जुड़ते हैं और आगे चल के एटलीस्ट ये लोग उस प्रभाव से दूर रहेंगे। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं शुरुआत होनी थी और बहुत अच्छे लोग जुड़े हैं विनोद जी हैं यहाँ हमारे भाई हैं प्रिंस हैं रीना जी हैं अरविंद जी हैं मतलब मैं किस किस का नाम लूँ? मुखिया जी हैं परवीन जी जितने भी हैं।
जी जिनका नाम ले मैम ले रहे हैं, सब परिचित है यहाँ के क्षेत्र।
अच्छा।
पहले आप अपने बारे में बताइए कि Yogita Bhayana आखिर ये क्रिएट कैसे हुई इस काम के लिए?
जी। देखिए मैं लगातार काफ़ी मुद्दों पे काम कर रही थी हेल्थ के 2000
कब मतलब मैम जैसे नॉर्म नॉर्मल लड़की होती है, बहुत सारे सेक्टर में जाती है, आपको देखते हैं आपका ट्वीट ट्विटर पे हम फॉलो करते हैं, पूरे दिन आपके ट्विटर हैंडल से इस तरह के मैटर पे ट्वीट होता रहता है, तो अपने आप को इस ओर आप कैसे ले आई?
मुझे लगता है रेप की जो घटनाएँ होती हैं हर एक का मन ख़राब होता है पर ये होता है कि कुछ लोग को आवाज़ उठाते हैं कुछ लोग सुन के दुख में रहते हैं पर आवाज़ नहीं उठाते हैं। और 2012 की जो घटना हुई थी उससे हमारा निर्भया में काफ़ी मैंने आंदोलन में काफ़ी पार्टिसिपेट किया।
निर्भया
तो मुझे लगा आंदोलन भी ज़रूरी है। जैसे अभी बिल्कुल बिल्किस बानो बहन के लिए हम कर रहे हैं तो वो ज़रूरी है आंदोलन भी पर कायम भी होना पड़ेगा कार्य भी करना पड़ेगा। उससे पहले भी मैंने काफ़ी रेप यहाँ पर बिहार में आई थी मैं 2012 से पहले भी रेप विक्टिम्स को मदद करने पर मैं वो 2012 के बाद मैं और उसको अग्रेसिवली कर रही हूँ। मैंने काफ़ी डिस्ट्रिक्ट्स पहले भी ट्रैवल 2007 से मैं लगातार काम कर रही हूँ और 2012 से और ज़्यादा एक्टिवली क्योंकि निर्भया एक ऐसा केस था जिसने और ज़्यादा चेतना जगा दी।
कितने साल से मैम कर रही है आप?
वो चेतना पहले से ही थी पर और जगा दी। तो मुझे लगता है कि और हमें लगा चीज़ें बदलेंगी नहीं बदल रही हैं उनको बदलना है तो हमें ज़मीन पर उतरना है काम करना है।
इतने सारे घटना आप देखती हैं, खास करके रेप का, जैसे महानगर है, मुंबई है, दिल्ली, वहाँ भी रेप होती है, और यहाँ जहाँ पर है ये सब इंटीरियर ग्रामीण क्षेत्र है, यहाँ भी रेप होती है। कैसी मानसिकता है, शहर में भी रेप होता है, गांव में भी रेप होता है।
जी बिल्कुल दिल्ली में भी है उतने ही केसेस हैं जितने यहाँ हैं या थोड़े से यहाँ ज़्यादा हैं पर यहाँ पर जो मैंने देखा जो फ़र्क ये है कि जो जिस तरह से उनको अटेंड किया जाता है जैसे अभी एक केस है बांका में एक आठ साल की बच्ची का बलात्कार करके उसकी आंखें तक निकाल ली गई। उस बच्ची के परिवार को हम मदद कर रहे हैं पिछले चार महीने से अब उनकी कानूनी लड़ाई में बच्ची तो रही नहीं। तो उसमें भी जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है उसका नाम भी मैं आपको आज आपके चैनल के थ्रू बता देती हूँ वो हर हेयरिंग के लिए पाँच सौ रुपये माँगता है उनसे। आप तो ये देखिए ना कि किस तरह तो ये दिल्ली में हम होने नहीं देते क्योंकि हम अपने बहुत क्लोज उसमें रख के ये सब ये ये चीज़ें नहीं होने देते। तो ये जो मुझे चीज़ें कचोटती हैं कि यहाँ लोगों को जागरूकता भी नहीं है वो बेचारे भी दिए जा रहे थे पैसे उनको क्योंकि उनको मालूम नहीं था कि पैसे नहीं देने हैं। तो उन्होंने मुझे जब ये बात बताई तो मुझे बहुत बहुत दुख हुआ कि इस तरह के भी लोग हैं जो अभी जो बच्ची मर गई उसके पिता से, जो कि एक जो एक घर में नौकरी नौक, नौकरी करते हैं, रोज़गार करते हैं, उससे भी पाँच सौ रुपये हियरिंग मांग रहे हैं।
पैसा ऐंठ रहा है।
तो इस तरह की बातें मुझे लगा बिहार में हो रही हैं या होती हैं दिल्ली में भी, पर यहाँ ज़्यादा मुझे लगा ज़रूरत है काम करने की।
अच्छा एक चीज़ बताइए, मान लीजिए कोई लड़की है, नाबालिग लड़की है, बच्ची है, मान लीजिए बारह साल से बड़ी हो गई, और उस क्रम में बहुत सारी चीज़ आप बोल रहे थे कार्यशाला में, जैसे बुरी नज़र से देखना, कमेंट करना, छेड़खानी करना, रास्ते पे खड़े होके घेरना, तो उस परिस्थिति में लड़की क्या क्या करके इस चीज़ चीज़ से मुक्ति पा सकती है?
देखिए, बहुत सारी चीज़ें हैं, इसका कोई एक ऐसा सोल्यूशन नहीं है कि मैं अभी, क्योंकि हम सब लोग यहाँ हैं और ये एक बहुत गहरा मामला है जिसके लिए मुझे I think आधा एक घंटा लगेगा आपसे अलग से मैं बातचीत करूँगी इसके ऊपर, क्योंकि एक जादू की छड़ी नहीं है जो घुमाएंगे और महिला सुरक्षा आ जाएगी या बच्चियाँ सुरक्षित हो जाएंगी, ऐसा नहीं है। इसके लिए लगातार प्रयास करने पड़ेंगे और बहुत सारे प्रयास करने पड़ेंगे। वो लड़कों से अलग बातचीत, लड़कियों से अलग मुद्दे पे बात करनी पड़ेगी और हर स्तर पर हर उस पर काम होने की ज़रूरत है, जिसके लिए मैं आपसे अलग से एक बार इंटरव्यू करूँ।
ए, एक अंतिम सवाल, जैसे किसी बच्ची के साथ रेप होता है तो ग्रामीण परिवेश में क्या होता है कि लोक लाज, सामाजिकता के डर से बहुत सारे माँ बाप क्या करते हैं, उसको कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, पुलिस तक नहीं जाते हैं।
जी।
और ये भी एक कारण होता है कि पुलिस के यहाँ जाएंगे, सुनेगा कि नहीं सुनेगा, या जो कानून व्यवस्था है कहीं ना कहीं सपोर्ट नहीं करता। ऐसी परिस्थिति में लड़की किस तरह से न्याय की उम्मीद करे, कहाँ से न्याय ले?
न्याय मुश्किल हो जाता है, पर इसीलिए हमारा काम यहाँ पर और बढ़ जाता है, हमारा दायित्व और बढ़ जाता है एज अ समाज कि आ, हम उसके साथ खड़े रहें, ऐसे परिवारों के साथ खड़े रहें और उनको न्याय में उनके लिए मतलब उनकी लड़ाई में उनके साथ मनोबल बढ़ाएं।
हाँ।
मुझे लगता है हालांकि जितना जितना ये ऐसे जो कार्यक्रम होंगे तो मुझे लगता है उतना कॉन्फिडेंस उनमें आएगा। आज भी आपने देखा जहाँ भी बच्चियों से बात करके निकले तो कॉन्फिडेंस एकदम से बदल जाता है, तो मुझे लगता है यही चीज़ें बदलेंगी।
कहीं ना कहीं आप जागरूक कर रही हैं देश भर में घूम के बच्चियों को।
जी, बिहार है, झारखंड, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये सब पैरेलल चल रहा है हमारा। जी।
आपके परी फाउंडेशन से मान लीजिए किसी बच्ची के साथ रेप हो गया, आपके परी फाउंडेशन से किस तरह से मदद ले सकती है?
तो देखिए, हर तरह से मदद ले सकते हैं हम। मेडिकल, सबसे पहले मेडिकल, अगर बच्ची जीवित है तो मेडिकली उसको कैसे करना है, एफआईआर दर्ज कराने से लेकर उनकी कानूनी लड़ाई, उनका कॉम्पनसेशन जो कि सरकार देती है वो दिलाना, अगर तब तक कॉम्पनसेशन नहीं आता, हम आ, हम कुछ दान करने वाले लोगों से बात करके उनको सपोर्ट भी करवाते हैं और ये सारी चीज़ें उनके लिए। और पुनर्वास की बात करें तो जैसे अगर वो स्कूल जाने लायक है तो स्कूल भेजें, एम्प्लॉयमेंट की बात है तो एम्प्लॉयमेंट दें, तो इस तरह से। मुझे एक उस इंसान का नाम लेना है, हीरा लाल सिंह है उनका नाम, जो गौतम कुमार हैं, जो बच्ची के पिता हैं, उनसे उन्होंने हर हियरिंग के लिए पाँच सौ रुपये मांगे और वो बांका ज़िले में। आप प्लीज़ अपने चैनल के थ्रू इस इंसान, ये इंसान बार काउंसिल से इसका लाइसेंस कैंसिल होना चाहिए।
नहीं, बिल्कुल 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 मैम, एक अंतिम सवाल, एक जनरल नॉलेज की बात मैम बता दीजिए कि किसी लड़की के साथ अगर बलात्कार होता है तो किस किस तरह से प्रोसेस में जाना है, क्योंकि होता क्या है कि मेडिकल का भी एक टाइम पीरियड होता है, तो रेप होने के बाद क्या करे और क्या ना करे, इस पर थोड़ा सा बताइए।
ये सारी हमारी जो किताब है आप इसके ऊपर हाँ मैं दो लाइन में नहीं बता पाऊँगी मेरे भाई, क्योंकि ये एक बहुत इंटेंस इशू है और इसमें बहुत सारे डून्स एंड डोन्स हैं, इसीलिए किताब है।
ये दो लाइन में बता दीजिए।
पर अगर आप चाहेंगे तो हम अलग से एक इंटरव्यू करेंगे जिसमें हम बहुत तरीके से उसको बताएँगे, क्योंकि उसको जस्टिफाई करना चाहिए और बहुत सारे डूज एंड डोन्स हैं उसमें, तो आप एक ये प्रतिलिपि भी इसकी रख लीजिए, ठीक है। और बाकी हम इंटरव्यू एक डिटेल करेंगे जिसमें हम रोकथाम की भी बात करेंगे और क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए उस पर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू, शुक्रिया।